Bihar की राजधानी Patna स्थित AIIMS के निदेशक Prabhat Kumar ने साफ किया है कि जब तक lockdown लगा रहा तब तक कोरोना का संक्रमण काबू में रहा, लेकिन पाबंदी हटते ही मामले बढ़ने लगे। guidelines के पालन में लोगों की लापरवाही से हालात हर दिन बिगड़ रहे हैं। AIIMS के निदेशक Prabhat Kumar ने यह दावा Bihar के संदर्भ में किया है, लेकिन कमोबेश पूरे देश में कोरोना का संक्रमण lockdown हटने के बाद तेजी से बढ़ा है। एक जून को देश भर में एक लाख नब्बे हजार पाँच सौ पैंतीस लोग कोरोना संक्रमित थे और मरने वालों की संख्या पाँच हजार तीन सौ चौरानवे थी। मगर इसी वक्त lockdown की पाबंदियां लगभग हटा ली गईं और ज्यादातर राज्य में कोरोना का विस्फोट हो गया। आंकड़े बताते हैं कि महज एक महीने और चौबीस दिन में देश भर में लगभग ग्यारह लाख नए मरीज जुड़े हैं और पच्चीस हजार नई मौतें हुई हैं। जून के पहले हफ्ते में भारत विश्व तालिका में सातवें स्थान पर था, लेकिन अब ये तीसरे नंबर पर है। तेईस जुलाई को देश भर में रिकॉर्ड उनचास हजार से ज्यादा मरीज मिले हैं। राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र में आंकड़ा तीन लाख के ऊपर है, जहां बारह हजार आठ सौ चौवन लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। दूसरे नंबर पर तमिलनाडु है, जहां मामले दो लाख के करीब हैं और तीन हजार दो सौ से ज्यादा जानें जा चुकी हैं। वहीं दिल्ली में एक लाख पच्चीस हजार, कर्नाटक में अस्सी हजार और आंध्र प्रदेश में बहत्तर हजार से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। सभी राज्यों में बिगड़ते हालात के मद्देनजर पाबंदियां दोबारा लगना शुरू हो गई हैं। महाराष्ट्र, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में पूर्ण या आंशिक lockdown लगाया गया है। अन्य राज्य भी एहतियाती कदम उठा रहे हैं। इन सब के बीच सवाल ये उठ रहा है कि क्या पच्चीस मार्च से देश भर में लगाए गए lockdown की टाइमिंग गलत थी और क्या वो हड़बड़ी में किया गया एक फैसला था। Bureau report, GoNews.